तब क्या हुआ जब ट्रैन से कटकर हुए नाग के दो टुकड़े? दोस्तों, उड़ीसा में पूजा नाम की एक लड़की रहती थी। वह नाग नागिन के जोड़े के लिए अपने हिस्से का दूध एक कटोरी में रख दिया करती थी और वह जोड़ा आकर उस दूध को पी जाता। एक बार तीन लड़के एक लड़की को परेशान कर रहे थे। उसने इन तीनों लड़कों को जोर का तमाचा मारा और उस लड़की को बचाया। एक बार पूजा को वो लड़के बीच रास्ते में मिले। वे बदला लेने का इंतजार कर रहे थे। उन्होंने पूजा को जबरदस्ती पकड़ा और रेलवे पटरी की ओर जंगल की तरफ ले गए। तभी वही नाग नागिन का जोड़ा वहां फन फैलाए उन लड़कों के सामने था। अब पूजा को भागने का मौका मिल गया था। तभी अचानक एक लड़के ने बड़ा पत्थर उठाकर नाग को मार डाला और उसे रेल की पटरी पर फेंक दिया और कुचल दिया। नागिन ये सब देख रही थी। उस समय वह बहुत गुस्से में थी। फिर वह नागिन भी उनका पीछा करने लगी और मौका पाकर उन्हें डसा और अपने नाग की मौत का बदला पूरा किया। दोस्तों, घटना पसंद आई तो कमेंट्स में जरूर लिखें हर हर महादेव।